अब देखते हैं other members of Mughal household और पैलेस में कौन-कौन से लोग थे। Male and female slaves from various, for various task. उसके बाद स्लेव यूनक्स होते थे जिनको ख्वाज सारा कहते थे, वो गार्ड्स होते थे, सर्वेंट्स होते थे, और विमेन के एजेंट्स होते थे इन कॉमर्स। विमेन जो अपना, अ, जो हिडन इकोनॉमी या कॉमर्स का एक्टिविटीज़ करती थी उनके वो एजेंट्स होते थे। यहाँ एक क्वेश्चन है आपका, give some example how Mughal women dealt with finance और status of Mughal royal women. और ये पार्ट भी आपका क्वेश्चन नंबर 3 का ही पार्ट होगा। इसमें, अ, सबसे पहले नूर जहाँ के बारे में देखते हैं, who was Jahangir's wife, she was a very powerful woman. उसके बाद सेकंड मोस्ट पावरफुल वुमन देख-, देखिए Jahan Ara and Roshan Ara, Shahjahan daughter, equally important. और ये लोग क्या, इनका क्या, Jahan Ara और Roshan Ara who were not married, they lived with Shah Jahan only. They controlled financial resources. Their annual income was as equal to mansabdar, कभी-कभी उनसे भी ज़्यादा हो जाता था। बिल्डिंग बनाने में they commissioned buildings, gardens, making of Shahjahanabad for example, Chandni Chowk and Caravanserai, इस तरह की चीज़ों को बनाने में उन्होंने काफ़ी कंट्रीब्यूशन किया था। उसके बाद थर्ड नंबर पे आती हैं हुमायूं सिस्टर गुलबदन बानो, जिन्होंने हुमायूं नामा लिखा था टर्किश और पर्शियन में, and, uh, which gives glimpse of Mughal household. She recorded memoirs for, for Abul Fazl on request of Akbar. Akbar ने उनको रिक्वेस्ट करके, uh, कंट्रीब्यूट करने को कहा था अबुल फजल के, मेमोर्स को लिखने में या टेक्स्ट को लिखने में, क्योंकि उनको पास्ट की बहुत सारी जानकारी थी। फिर conflicts and tensions among princes के बारे में उन्होंने बताया था इसमें, इस मेमोर्स में, और how elderly women resolved it. तो इनका मेन उन, उनका जो दो, अ, एस्पेक्ट था। देन फोर्थ आते हैं इंपीरियल ऑफिशियल्स, मनसबदारी सिस्टम। यहाँ तक हमारा हो गया, उम, अ, मुगल हाउस होल्ड का। अब आते हैं हम मनसबदारी सिस्टम को समझने की कोशिश करते हैं। बैक क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 देखिए ncert का, और थीम 8 में भी हमने मनसबदारी का रेफरेंस लिया था। दिस इज इंपीरियल हाउस होल्ड में मनसबदारी सिस्टम को समझने के लिए अकबरनामा को हमें एक बार रेफर करना होगा इंट्रोडक्शन में। Akbarnama explains vision of empire. Nobles were called mansabdar. Mansabdar किसको कहते थे? नोबल्स को। और, अ, विजन ऑफ एम्पायर क्या था? Emperor was at head and along with different institution. और नोबिलिटी और आर्मी मिला के जिसको मनसबदारी सिस्टम कहा था उसको important pillar of Mughal state माना गया है। मनसबदारी सिस्टम के डेफिनेशन के लिए आप रेफर कर सकते हैं पेज नंबर 214 इसके प्रीवियस चैप्टर में।
which will explain. अब देखते हैं नोबिलिटी ऑफ मुगल स्टेट कितने टाइप्स के थे। From diverse ethnic, they came from diverse ethnic group. जैसे आप पेज 244 पे अगर आप चार चमन को रेफ़र करें तो आपको समझ अब आपको समझ आ जाएगी कि कितने डाइवर्स ग्रुप के थे ये नोबल्स, अलग-अलग। उसमें पहले भी मैंने आपको रेफ़र किया, ईरानीज़ भी थे, तुरानीज़ भी थे, डेकनी भी थे, राजपूत भी थे, अलग-अलग कम्युनिटी से आते थे। और इसका रीज़न क्या था, सोर्स 3 में अगर आप देखें, so that no one could challenge the emperor and state. Variety की वजह से यूनिटी की पॉसिबिलिटी बहुत कम होती थी, तो एम्परर को कोई चैलेंज नहीं कर सकता था। And they were also called guldasta, that is bouquet of flowers, क्योंकि डिफरेंट थे, अलग-अलग कम्युनिटी के थे, इसलिए उनको एक तरह से बुके ऑफ फ्लावर कहा जाता था। और लॉयल्टी ऑफ स्टेट जो था उनका, उससे वो जुड़ के रहते थे और आपस में यूनाइट रहते थे। उसके बाद जो सबसे शुरू के नोबल्स थे वो ईरानी और तुरानी थे हुमायूं के टाइम से। उसके बाद 1560, 1560 में अकबर ने राजपूत को इंक्लूड किया और इंडियन मुस्लिम को, इंडियन मुस्लिम्स को शेख ज़ादा कहा जाता था। सबसे पहले जो उनके नोबल थे वो राजा भारमल कछवाहा थे आमेर के, और ऐसा माना जाता है कि Akbar got married to his daughter. फिर उनके अकाउंटेंट थे और education के लिए जो थे वो हिंदू कास्ट के थे, राजा टोडरमल। उसके बाद नूरजहाँ जहांगीर की जो वाइफ थी उनके 1645 में ईरानियन, उस उनके टाइम में ईरानियन नोबल्स थे, उनको काफ़ी हाई दर्जा दिया जाता था। औरंगज़ेब के टाइम में जो पॉपुलर नोबल्स थे वो राजपूत और मराठास थे। तो अलग-अलग एम्परर्स के टाइम में अलग-अलग फेवरेट नोबल्स होते थे राजाओं के। इनके फीचर्स देख लेते हैं। ये जो all all held ranks, that is mansab, Akbar ने डिज़ाइन किया था ये सिस्टम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपको, मनसबदारी सिस्टम को किसने डिज़ाइन किया था। मनसब दो पार्ट में होता था, एक ज़ात होता था, ज़ात इंडिकेट करता था उसका नोबल के पोजीशन को, जो कि सैलरी उसकी डिसाइड करती थी, और दूसरा था सवार, जिसमें number of horseman he maintained, जो मनसब मनसबदार होता था उसके पास कितने हॉर्समैन होते थे उससे उसकी पोजीशन का पता चलता था। तो ये दो चीज़ें, ज़ात और सवार मिलके नोबल के डेजिग्नेशन को इंडिकेट करता था। For example in seventeen century 1000 ज़ात्स mansabdar was Umar और अमीर। ये एक एग्जाम्पल है कि सेवनटीन सेंचुरी में जिसके पास हज़ार ज़ात होते थे और सवार होते थे वो उसको अमीर माना जाता था। उसके बाद सेकंड फीचर है इसका मनसबदार, मनसबदार का कि they participated in military campaign with their army. अपनी अपनी आर्मी मेंटेन करते थे और जब भी कोई मिलिट्री कैंपेन होता था तो राजा को या एम्परर को सपोर्ट करते थे और उनके साथ, अ, युद्ध पे जाते थे। फिर they served as officers in province, अलग-अलग जगह उनको ट्रांसफ़र किया जाता था प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन में और उनको लुक आफ्टर करते थे। इस फिर each commander trained army that is cavalry, इनके कमांडर जो होते थे आर्मी कमांडर, उनकी कैवलरी होती, कैवलरी होती थी with superior horses branded with imperial mark, दाग लगाया जाता था हॉर्सेज में को मार्क किया जाता था रॉयल मार्किंग से। उसके बाद emperor decided change in rank and posting of mansab, only higher rank. राजा अपने लेवल पर डिसाइड करता था कि कौन सा मनसब कहाँ पे पोस्ट होगा या किस प्रोविंस में ट्रांसफ़र किया जाएगा उसका। फिर नेक्स्ट फीचर है Akbar had spiritual relation with some mansabdars, और उसको वो अपना डिसाइपल या मु-, मुरीद मानता था। कुछ, कुछ एक जो मनसब से उनसे काफ़ी फिलोसॉफिकल डिस्कशंस इसके होते थे। फिर nobility gave the officers power, wealth and high reputation. Nobility से तीन चीज़ें मिलती थी जितने भी मनसब थे उनको, मनसबदार जो थे, power, wealth and high reputation. उसके बाद, आ, इनको पिटिशन अपनी नोबिलिटी ज्वाइन करने के लिए किसी एक पर्टिकुलर पर्सन को पिटिशन यानी एप्लीकेशन डालनी पड़ती थी, जिसका, जिसको तजवीज़ कहा जाता था। आ, इसमें एग्जाम्पल है मीर बख्शी का, जो मिनिस्टर था, वो जो एम्परर के राइट साइड में खड़ा होता था, जिसको पे मास्टर जनरल कहा जाता था, वो प्रेजेंट करता था न्यूली अपॉइंटेड ऑफिसर्स को कोर्ट में। और, अ, उसके बाद order was signed by him and emperor and sealed. अ, जो एम्परर, अ, जो भी ऑर्डर होता था एम्परर साइन करते थे, उसके बाद मीर बख्शी साइन करते थे, उसके बाद उसको सील किया जाता था। फिर सेकंड जो पोजीशन होती थी वो फाइनेंस मिनिस्टर की होती थी, पे मास्टर जनरल के बाद, उसको दीवान आला कहा जाता था। थर्ड जो होता था वो सदर सुदूर होता था, वो भी मिन-, मिनिस्टर होता था, यानी वो मिनिस्टर किस चीज़ का था, ग्रांट्स का था, अपॉइंटमेंट का था, ऑफ जजेस एंड काजीज, ये काजीज को और यानी जजेस को, उम, अपॉइंट करता था। ये तीनों जो मिनिस्टर्स थे ये एम्परर के एडवाइजरी बॉडी में आते थे और एम्परर के साथ मिलके सिस्टम डिज़ाइन करते थे, कौन-कौन से, एडमिनिस्ट्रेटिव एंड फाइनेंशियल, जो कामकाज का और जो, अ, ऑफिशियल कामकाज और जो मनी से रिलेटेड मैटर था उसको ये लोग डिज़ाइन करते थे। उसके बाद जो ऑफिसर्स जो पोस्टेड एट कोर्ट थे उनको रिजर्व ऑफिसर माना जाता था, उनको कहता, कहा जाता था तैनात रकाब।
और इनका क्या, इनकी क्या ड्यूटी थी तैनात रकाब की? अब they appear twice daily in the court. Court में उनको दो बार रोज़ अपीयर होना पड़ता था, अपनी सबमिशन दिखानी पड़ती थी पब्लिक हॉल में, यानी आगे सलाम बजाना पड़ता था। उसके बाद they guarded the emperor and household 24 hours. इनकी 24 आवर्स की ड्यूटी होती थी हाउस होल्ड को गार्ड करने की। यहाँ एक क्वेश्चन आता है, explain the system of record keeping of Mughal administration और who kept the record of administration, court and nobility. ये सारा कामकाज देख जो चल रहा था, स्विफ्टली चल रहा था, इसकी रिकॉर्ड कीपिंग कौन करता था? तो सबसे पहले जो रिकॉर्ड कीपिंग में रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो थी मीर बख्शी की। मीर बख्शी यानी पे मास्टर जनरल, अभी हमने पढ़ा उसके बारे में। He supervise the record keepers. Record keepers दो तरह के होते थे, पहला होता था वाजा नवीस और दूसरा था वकील। वाजा नवीस का क्या काम था? He recorded all application and documents of court and फरमान्स। जितने भी रॉयल ऑर्डर्स होते थे और जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते थे कोर्ट के, उनको उसको संभालता था या रिकॉर्ड कीपिंग करता था उसकी। और वकील का क्या काम था? ये नोबल्स के एजेंट्स होते थे और जितनी भी प्रोसीडिंग होती थी कोर्ट में उसको वो रिकॉर्ड करते थे सेशन वाइज, हर पहर पे जितना भी कुछ काम होता था वो उसको रिकॉर्ड करते थे। और हेडिंग क्या डालते थे? न्यूज़ ऑफ कोर्ट, यानी अखबारात दरबार मुअल्ला। दरबार के में जितने भी प्रोसीडिंग्स होते थे उसको वो सिलसिलेवार ढंग से या उसको अच्छे से उसको प्रॉपरली उसको डॉक्यूमेंट करते थे। नाउ क्या रिकॉर्ड होता था न्यूज़ में? इन दिस न्यूज़, इन जो आप अभी मैंने आपको बताया अखबारात दरबार मुअल्ला, इसमें क्या रिकॉर्ड होता था? सबसे पहले अटेंडेंस इन द कोर्ट, दूसरा grants of titles and offices, इस पर्टिकुलर दिन में कितने टाइटल्स दिए गए, कौन कौन से ऑफिसेज को दिए गए, तीसरा डिप्लोमेटिक मिशंस कितने आए, फिर गिफ्ट्स कौन कौन से रिसीव हुए, और एम्परर्स कंसर्न फॉरेन ऑफिसर, किसी भी ऑफिसर को कोई प्रॉब्लम थी तो उसको एम्परर ने कितने, कितना कंसर्न किया, वो सब कुछ रिकॉर्ड होता था। और जो न्यूज़ था it travelled across the empire through imperial post. कुछ भी प्रोसीडिंग या कुछ भी न्यूज़ होता था वो ट्रैवल होता था through imperial post. And who carried these papers? Who were involve in imperial post, यानी लोग जो इन्वॉल्व थे इंपीरियल पोस्ट में एक जगह से दूसरे जगह खबर पहुंचाने में, वो कौन लोग थे? सबसे पहले थे कासिद और पत, पथमार कहते थे, जो 24 घंटे चलते थे, उनको foot runner. These foot runners carried rolled paper in bamboo container. उसको बैम्बू कंटेनर होता था, उसके अंदर वो जितने भी खबर या न्यूज़ का पेपर होता था उसको रोल करके उसको फिट करके उसको कैरी करते थे और 24 आवर्स वो लोग जाते थे Turn wise. This report came to emperor in few days, copied by agents of nobles, Rajput princes and tributary and tributary ruler rules. उसके बाद the main copy sent back, then announcement made locally. जो भी ऑर्डर होता था उसको फाइनली जब कॉपी हो जाता था उसको फिर लोकली अनाउंस कर दिया जाता था। ये शो करता है कि द मुगल एम्पायर में इंफॉर्मेशन कितना रैपिडली एक जगह से दूसरी जगह स्प्रेड होता था, because they had efficient communication system. अब हम आते हैं प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन। यहाँ तक हो गया हमारा सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन, जो सेंटर में कोर्ट था, पैलेस था और उसमें जितनी भी एक्टिविटीज़ थी या कैपिटल में। अब आते हैं प्रोविंसेस में क्या होता था। प्रोविंसेस को सूबा कहा जाता था। बैक क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, उसमें you have to explain about it. तो इसमें सेम सेंटर की तरह सिस्टम फॉलो होता था, लेकिन इनके जो मिनिस्टर्स थे, इनके मिनिस्टर्स भी 3 होते थे। सेंटर में जो मीर बख्शी था, प्रोविंस में उस पोस्ट को बख्शी कहा जाता था। सेंटर में जो दीवाने आला था वो प्रोविंस में दीवान कहलाता था। सदरे सुदूर जो सेंटर में था वो सदर कहलाता था प्रोविंस में। तो हेड ऑफ प्रोविंस का को कहते थे सूबेदार, जो गवर्नर होता था वो डायरेक्टली रिपोर्ट करता था एम्परर को। Suba was divided into sarkar and it used to overlap the work with फौजदार। फौजदार कौन थे? कमांडेंट थे। Commandant with cavalry and musketeers, जो घुड़सवार और बंदूकधारी होते थे। फिर उसके बाद थर्ड नंबर पे आता है एडमिनिस्ट्रेशन में लोकल एडमिनिस्ट्रेशन, जिसको परगना कहते थे या सब डिस्ट्रिक्ट। सूबा डिस्ट्रिक्ट था और लोकल एडमिनिस्ट्रेशन यानी परगना था सब डिस्ट्रिक्ट। इसमें कौन से तीन ऑफिशियल्स थे? सबसे पहले था कानूनगो जो रेवेन्यू रिकॉर्ड कीपर था, फिर चौधरी था जो रेवेन्यू कलेक्टर था, उसके बाद काजी था जो जज था। और इसमें अब आप ध्यान देने के लिए आप नोट कर सकते हैं, सूबा दैट इज प्रोविंस, उसके बाद सरकार दैट इज डिस्ट्रिक्ट, एंड उसके बाद परगना that is sub district. Now each department, support staff, clerks, accountants, auditors, messenger, technical officer, ये सारे technical officer for rules and procedure, ये अलग-अलग डिपार्टमेंट्स थे। उसके बाद लैंग्वेज एडमिनिस्ट्रेशन का क्या था? पर्शियन। और विलेज अकाउंट का जो लैंग्वेज था, विलेज अकाउंट कीपिंग का, वो लोकल लैंग्वेज था। जो विलेज में जो भी भाषा या जो भी डायलेक्ट बोला जाता था, बोली बोली जाती थी, उसी में काम होता था। CHRONICLES के हिसाब से, यानी अबुल फजल के टेक्स्ट के हिसाब से, emperor controlled all administrative apparatus down to the village level. Emperor के पास सब चीज़ों की रिपोर्ट होती थी और वो डायरेक्ट कंट्रोल करता था इन सारे लेवल्स को। और का, कई बार काफ़ी टेंशन होता था as relation between the state representative and zamindar, that is rural magnate जिनको कहा जाता था, इनके इनमें काफ़ी क्लैशेस हो जाते थे। ये फुल ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स होते थे। क्यों? रिसोर्सेज के शेयर करने के लिए, यानी वहाँ पे भी पैसा।
जहाँ रिसोर्स शेयर करने की बात आई, वहाँ पे स्टेट में और ज़मींदार्स में हमेशा टकराव होता रहता था। और ज़मींदार को ज़्यादा सपोर्ट था क्योंकि जो पेजेंट थे उनको पेजेंट मिलिशिया को मोबिलाइज कर लेते थे और स्टेट के अगेंस्ट वो जीत जाते थे या उनको फेस, उनको ये कर लेते थे, फेस कर लेते थे। यहाँ तक हमने समझ लिया provincial administration till the local level यानी विलेज लेवल तक। अब आते हैं हम सिक्स पॉइंट पे, that is foreign relation of Mughals. Question number four अगर बैक क्वेश्चन आप देखें, और एक question on page number 250 भी है, डिस्कस है कंसिडरेशन दैट शेप्ड रिलेशंस, कौन कौन सी चीज़ें थी जिन्होंने फॉरेन रिलेशन को शेप किया था। तो historians give account of diplomatic relationship, conflict with neighbouring powers and political rivalry of regional interest. यानी फॉरेन रिलेशन जो था मुगल्स का किसी भी फॉरेन कंट्री से, जिसमें ऑटोमन्स थे, सफाविद्स थे, ऑटोमन यानी टर्की, सफाविद यानी ईरानीज, तो उनके, उनका बेसिस क्या था? तीन बेसिस था। एक तो डिप्लोमेटिक रिलेशन था, उनके एम्बेसडर आते थे, इनके एम्बेसडर जाते थे। दूसरा था कि कई बार बॉर्डर्स के लिए या किसी खास एरिया के लिए कॉन्फ्लिक्ट होता था, तो आपस में नेबरिंग पावर में, उम, कई बार कॉन्फ्लिक्ट हो जाता था या भिड़ जाते थे आपस में। और political rivalry for regional interest, कई बार रिसोर्सेज को लेके जो रीजनल इंटरेस्ट होते थे, जगह या रिसोर्सेज के, उनकी पॉलिटिकल राइवलरी चलती रहती थी। जैसा मैंने आपको बताया था एग्जाम्पल, सफाविद्स जो ईरानी थे, ऑटोमन्स जो टर्क्स थे, और उसके अलावा यूरोपियंस जो मिशनरीज थे, फिर पोर्चुगीज़ थे और इंग्लिश थे, इन ये सब लोग थे जिनसे मुगल्स के फॉरेन रिलेशन। अब वन बाय वन इसको हम देखते हैं। पहले सफाविद, फिगर 9.15 में देखिए, इनके साथ मुगल्स का पॉलिटिकल एंड डिप्लोमेटिक रिलेशन था। ईरान और तुरान जो था उनका हिंदू कुश पे उनकी आँखें थी, और क्योंकि वो सीधा इंडिया में एंटर करने के था, एक्सेस टू इंडिया के लिए सबसे ईजी था हिंदू कुश से क्रॉस करके आना। उसके बाद और किस चीज़ के लिए होता था, काबुल एंड कांधार के लिए, कांधार जो अफगानिस्तान में है, उस, वो उसका स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस था, वो आउटपोस्ट था इंडिया का। उसके बाद कांधार जो था वो हमेशा बोन ऑफ कंटेंशन रहा मुगल्स और ईरानीज यानी सफाविद्स के बीच में। फिर it was under Humayun then Akbar in five fifteen ninety five, दोनों समय में कांधार बोन ऑफ कंटेंशन बना, हुमायूं के समय में भी और अकबर के समय में भी। फिर सफाविद जो थे उन्होंने क्लेम स्टेक किया था, और 1613 में जहांगीर ने ऑनवॉय को सफाविद के पास भेजा था कांधार को रिटेन करने के लिए, अपने पास रखने के लिए, लेकिन मिशन फेल हो गया था एंड मुगल जो थे वो फाइनली कांधार को सफाविद के हाथों हार गए। फिगर 9.16 में अगर आप देखें, Jahangir dream for good relation with Shah Abbas, अगर आप देखें इसमें तो यू विल अंडरस्टैंड। उसके बाद आता है ऑटोमन, इनसे क्या रिश्ता था, मुगल्स का रिश्ता ऑटोमन से। ऑटोमन से जो रिलेशन था वो किस पे बेस्ड था, free movement for merchants, pilgrims in Ottoman territories.
और for Hijaz, part of Ottoman Arabia where Mecca and Medina were located. Turkey या ऑटोमन एम्पायर से इनका गुड रिलेशन का या रिलेशन का जो बेसिस था वो था क्योंकि इनको रेगुलर मक्का या मदीना जाना होता था तो they had to cross that area. फिर religion and commerce were combined by Mughals. तो मर्चेंट्स यानी कॉमर्स एंड हिजाज यानी रिलीजन दोनों को मुगल्स ने कंबाइन कर लिया। और वो क्या करते थे, एक्सपोर्ट ऑफ वैल्यूएबल आर्टिकल के लिए जब जाते थे अदन और मोखा यानी रेड सी, साथ में रिलीजियस पर्पस भी सॉल्व करते थे, यानी they use to proceed for sale distributed to shrines and religious man. उनका जो प्रॉफिट आता था उसमें से एक पोर्शन वो वहाँ पे वहाँ के श्राइन्स को देते थे। लेकिन औरंगज़ेब ने इस चीज़ को रोक दिया क्योंकि इसको प्रॉफिट के नाम पे यहाँ पे करप्शन शुरू हो गया था, इसलिए उसने कहा कि तुम्हारे प्रॉफिट में से जो भी आपको, हम्म, पोर्शन देना है तो आप इंडिया में ही उसको डिस्ट्रीब्यूट कीजिए। उसके बाद आते हैं यूरोपियंस। ये यूरोपियंस में चार तरह के लोग, चार तरह के यूरोपियंस आए इंडिया में। पहले थे जेसुइट्स जो मिशनरीज थे, फिर ट्रैवलर्स आए, फिर मर्चेंट्स आए और उसके बाद डिप्लोमेट्स। डिप्लोमेट्स में जो मैंने एग्जाम्पल आपको टॉमस रो को का दिया जहांगीर के, अ, कोर्ट में। और ये लोग थे, they gave knowledge of India to Europeans. ये चार तरह के लोग जब इंडिया आते थे उस समय में तो वापस जाके इंडिया के बारे में यूरोपियंस को बताते थे। अ, जेसुइट्स जो थे, they were the first to inform about Mughal to the Europeans. ये missionaries of society of Jesus को जेसुइट्स कहा जाता था, जिन्होंने सबसे पहले यूरोपियंस को बताया था कि इंडिया एक बहुत प्रॉस्परस, काफ़ी रिच कंट्री है। एंड ऑफ फिफ्टीन सेंचुरी में Portuguese merchant made trading station through sea routes in coastal India and they wanted to propagate Christianity through Jesuits. Portuguese जब आए फिफ्टीन सेंचुरी में तो इनका दो पर्पस था। पहला अपना ट्रेडिंग सेंटर बनाना through sea routes in coastal, और दूसरा क्रिश्चियनिटी को प्रोपोगेट करना। अकबर को काफ़ी इंटरेस्ट था क्रिश्चियनिटी, वो तो सभी रिलीजन में इंटरेस्ट लेता था, क्रिश्चियनिटी में भी लेता था, इसलिए उसने जेसुइट्स को गोवा से अपने कोर्ट में बुलाया, जेसुइट्स प्रीस्ट को। फिर 1580 में फतेहपुर सीकरी में first Jesuit mission reached. Jesuit debated with ulemas, काफ़ी रिलीजियस फिलोसॉफिकल डिस्कशंस करवाता था। 1591 एंड 95 में, 1591 और 95 में दो और मिशंस आए मुगल कोर्ट पे। रेफरेंस में सोर्स 4 देखिए, Jesuits wrote about emperor. They were close to Akbar, went on campaign with him, tutored his children and they were the companion of emperor. ये बड़ा इंटरेस्टिंग था, इनकी जो एक्टिविटीज़ थी मिशनरीज की क्या थी, बहुत क्लोज थे कंपेनियन अकबर के, वो जहाँ पे भी कैंपेन में जाते थे उनके साथ जाते थे, they use to write about it, और ट्यूशन भी देते थे उनके बच्चों को।
And they wrote same about state officials and condition of Mughal time as in chronicles. Same चीज़ जो CHRONICLES में लिखी है उन्होंने वही डिस्क्रिप्शन दिया है उस समय का, विच, uh, also shows कि कई बार जो, uh, कभी हम कहते हैं कि CHRONICLES, uh, जो थे मुगल CHRONICLES यानी जो, um, एक्सप्लेनेशन था अबुल फजल का वो कहीं कहीं पे जेन्युइन नहीं था, तो इसको एक ये कॉन्ट्राडिक्शन हो जाता था क्योंकि जो जेसुइट्स थे उन्होंने भी सेम फीचर लिखे। Now if you compare source 2 and 4, in source 2 emperor is shown as important and strict, in source 4 he is shown as approachable to the subjects. तो ये आपके क्वेश्चन है सोर्स 4 में, वो आप कर सकते हैं, what is the difference between the two sources. एक जगह एम्परर को टफ दिखाया गया है या स्ट्रिक्ट दिखाया गया है और दूसरी जगह उसको अप्रोचेबल दिखाया गया है लोगों से, the people could reach. Now coming to the last part of this chapter, Akbar's religious policy. जैसा मैंने आपको बताया कि रिलीज-, अ, अकबर को काफ़ी इंटरेस्ट था, उम, फिलोसॉफिकल और रिलीजियस डिबेट्स कराने का, उलेमाज और जेसुइट्स के बीच में वो मी-, टाइम टाइम पे करवाते रहते थे। तो he showed high respect to the Jesuits. उनके दरबार में जो, जो भी 3 बार आए जेसुइट्स उनको काफ़ी उन्होंने रिस्पेक्ट किया। And Jesuits were very impressed and they called him tolerant. उन्होंने जो अपने डिस्क्रिप्शन लिखा उसमें अकबर को टॉलरेंट किंग के रूप में लिखा। एज इन वेस्ट, क्यों, क्यों लिखा? क्योंकि उस समय वेस्टर्न यूरोप में काफ़ी रिलीजियस इंटॉलरेंस, अ, स्प्रेड था। अब अकबर का देख लेते हैं। अकबर एनकरेज्ड इंटरफेथ डिबेट्स। ये आप रेफरेंस देखिए फिगर 9.17 में हिंदू, मुस्लिम, जैन, पारसी, क्रिश्चियन सब साथ बैठ के they use to sit together, उनके रिप्रेजेंटेटिव जो थे और डिबेट्स होते थे। एंड वो कहाँ होते थे? उस जगह का नाम था इबादत खाना। The place where they use to sit and have debates, it was called Ibadat Khana and it was situated in Fatehpur Sikri. Then what did this scholar do? They queried of different religion and learn them. एक दूसरे के रिलीजन के बारे में क्वेश्चन भी करते थे और उससे सीखते भी थे। इसकी वजह से क्या होता था कि they moved away from orthodox Islam. काफ़ी, अ, ओपन डिबेट होती थी तो ऑर्थोडॉक्सी का वहाँ कोई स्पेस नहीं था। फिर they, uh, followed divine worship of light and sun. ये लोग जितने भी थे इनको ज़्यादा बिलीफ था लाइट में और सन में, यानी नेचुरल जो सोर्सेज ऑफ एनर्जी होते थे उसमें। Akbar and Abul Fazl they created a concept of divine light which gave him power and sovereignty to control enemies and rule subjects.
अबुल फजल ने आइडिया दिया था, अकबर ने भी उसको क्रिएट किया था कि डिवाइन लाइट है जो राजा को, जो एम्परर को पावर देती है अपने दुश्मनों को कंट्रोल करने का और अपने सब्जेक्ट्स को रूल करने का। इससे क्या हुआ, this helped Akbar to become popular among his non Muslim subjects. ये जो समय समय पर डिबेट्स होते थे या जो ओपननेस टुवर्ड्स अदर रिलीजन था, इस वजह से अकबर काफ़ी पॉपुलर एम्परर माना गया अपने नॉन मुस्लिम सब्जेक्ट्स के बीच में। This made the Mughal dynasty to be popular for a very long time, for centuries, even after its decline. With this, we come to the end of this chapter and also second book, that is Medieval India. Thank you very much. Dear students, अगर मेरा video पसंद आया हो तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.